A very good morning to all of you. First of May 2024 आज 2:25 के अराउंड हो गई थी मेरी सुबह। आप में से कितनी हाउसवाइफ हैं जो ये सोचती होंगी कि जैसे ही हम अर्निंग स्टार्ट कर देंगे, हम अपनी सैलरी से ये करेंगे, वो करेंगे, ये खरीद लेंगे अपने लिए। लेकिन मैं एक सच्चाई बताती हूँ कि होता क्या है। दिसंबर 2022 जब मेरे को अपनी अर्निंग स्टार्ट होती है, अर्निंग तो उससे पहले भी मैंने ट्यूशन्स लिए हैं, लेकिन वो एक नॉर्मल मतलब पेमेंट मिलती है, उसमें आप क्या ही सोच सकते हो, है ना, ट्यूशन से। लेकिन जब एक प्रॉपर आपकी अर्निंग स्टार्ट होती है, मैंने आपको शेयर किया था अपनी अर्निंग, तो एक अच्छा खासा अमाउंट जब बैंक में आने लगता है तो आपको क्या लगता है कि मतलब कैसी फीलिंग होती होगी, अपने लिए क्या लेने का मन करता होगा? अपने लिए कुछ भी लेने का मन नहीं करता। आप उस सैलरी से उस अकाउंट में जब वो पैसे आते हैं, आप खुद इतने खुश हो जाते हो, अपनी फैमिली मेम्बर से शेयर करते हो, लेकिन आप खुद के लिए कुछ मन ही नहीं करता, क्योंकि वहाँ पे खुशी इतनी होती है, खुद के लिए वो सेटिस्फेक्शन ही काफ़ी होता है कि खुद के लिए कुछ भी लेने का मन नहीं करता। 2022 दिसंबर से लेके और अभी 2024 में आ चुका है, मैंने अपनी सैलरी से खुद के लिए एक पैसे की चीज़ भी नहीं ली। जी हाँ, this is the real truth. और वो भी मतलब ऐसा नहीं कि थोड़ी बहुत सैलरी, अच्छी खासी सैलरी जिससे मतलब आपको लगता है कि आप बहुत अच्छा अपने लिए मतलब बहुत कुछ कर सकते हैं, ले सकते हैं। मेरी तो कंडीशन ऐसी थी कि मैं आपको स्टार्टिंग से बताती हूँ कि सैलरी आती है, हम जैसे घर पे बताते हैं, फ़ोन करते हैं, सब बहुत खुश होते हैं और मतलब पेमेंट आते ही मेरी मदर इन लॉ बोलते हैं कि एक सौ एक रुपया भगवान के नाम का रख लेना, तो वो रख लेते हैं। उसके बाद फिर ये होता है कि भैया मतलब आसपास में देंगे कुछ मतलब मिठाई वगैरह, क्योंकि पहली सैलरी आती है, खुशी होती है एक नॉर्मल, जैसे हम मतलब आम इंसान जैसे करता है। लेकिन फिर मेरे को ये था कि यार कुछ भी पार्टी करने से पहले, कुछ भी लेने से पहले हम ना मतलब मेरी स्टार्टिंग से ये हैबिट रही है कि आ, मतलब कि हम पता नहीं क्यों इंसान की ना एक फितरत होती है कि जिसके पास होता है ना हम उसको और देना चाहते हैं। लाइक कि जैसे जैसे जो हमारा फ्रेंड सर्कल होता है, कुछ होता है, तो मतलब हम सब एक ही लेवल के होते हैं, तो मतलब इतनी वो नहीं होता कि हम एक दूसरे पे इतना स्पेंड करें, लेकिन इंसान मतलब ऐसा करता है। लेकिन जो मतलब बेचारे बच्चे होते हैं, गरीब होते हैं, जो मंदिर के बाहर होते हैं, और उनके बारे में हम नहीं सोचते हैं। हम सोचते हैं कि यार बर्थडे मनाएंगे तो मतलब उस फ्रेंड सर्कल के साथ बनाएंगे, मतलब वहीं पे उन्हीं पे स्पेंड करेंगे। मैं ये नहीं कहती कि ये चीज़ गलत है, लेकिन यार जिसके पास है, जो खुद से भी वो चीज़ें कर सकता है, हम उसके साथ वो खुशियाँ मनाते हैं। लेकिन जिनके पास नहीं है, जिनको मतलब एक उम्मीद रहती है कि कहीं ना कहीं से उसको कुछ अच्छा मिल जाए, तो मेरी सोच यही रहती थी कि चाहे मेरा बर्थडे हो, फैमिली के साथ तो हम मनाते ही हैं मतलब, लेकिन चाहे फैमिली बच्चे का बर्थडे हो या फिर कुछ भी हो, कि उन बच्चों के साथ मनाया जाए। तो बस मैंने सबसे पहली चीज़ वहीं से स्टार्ट की थी। उसके बाद फ्रेंड सर्कल में दी थी मिठाइयाँ, लेकिन ज़्यादा कुछ भी नहीं, बहुत कम, बहुत कम, एक नाम मात्र एक खुशी बांटने वाला मेरा रहता है फ्रेंड्स के साथ कि ठीक है खुशी है आपस में, मतलब खुशी बांटनी चाहिए, तो बस उतना ही। मतलब ये नहीं कि दिखावे के लिए, भर भर के लिए नहीं, बहुत ही नॉर्मल मिठाई, बहुत ही कम। ले, लेकिन आ, और वो केस अभी भी हुआ, जैसे हमारे घर में स्वामिनी लगाई, आपने इन दिनों में देखा होगा काफ़ी मिठाई आई थी, जो मेरे हाउस हेल्पर्स थे या जिनको नीडी थे उनको मैंने भर भर के डिब्बे दिए हैं मिठाई के। लेकिन जो मेरा फ्रेंड सर्कल था उनको चार मिठाई, पांच मिठाई, मतलब पर फैमिली मेम्बर बिल्कुल बहुत कम। क्योंकि मैं ये सोचती हूँ यार, क्योंकि जिनके पास है पहले ही ऑलरेडी उनके साथ हमें खुशियाँ बांटनी है कि ठीक है भैया हमारी खुशियाँ हैं, आप भी हमारी खुशियों में मतलब शामिल मतलब होइए इस एक छोटी सी मिठाई के ज़रिए से बस। लेकिन जिनको सही में नीड है, जिनको उस मिठाई की वैल्यू सही में होगी तो मैं उनके साथ खुशियाँ बांटना ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। उस टाइम पे मैंने वही किया था। दूसरी चीज़, पहली चीज़ भगवान के नाम के एक सौ रुपये निकाल के एक सौ एक रुपया, दूसरी चीज़ उनके साथ खुशियाँ बांट के जो मंदिर के बाहर बच्चे होते हैं, और तीसरी चीज़ की थी कि मैंने अपने हस्बैंड अपने बच्चे के साथ पार्टी की थी। और उसके बाद फिर मैंने मदर इन लॉ के लिए सूट लिया था, अपने जो मायके वाले हैं उनके साथ मैंने पार्टी की थी। होटल में हम स्पेशली गए थे शायद जनवरी या फेब्रुवरी में पार्टी मतलब करने के लिए। तो यहाँ से इस तरीके से मेरा मतलब स्टार्ट हुआ था दौर की मतलब ऐसे स्पेंड करने का। और उसके बाद तो पता नहीं वो अकाउंट में पैसे दिखते थे और लगता था यार अकाउंट भर गया। मतलब जो एक मतलब नॉर्मल हाउसवाइफ हम होते हैं तो हमारे अकाउंट में कितने पैसे होते हैं, मतलब घर वाले कभी दे देते हैं। क्योंकि मेरा स्टार्टिंग से ये था कि मेरे को सूट जो है वो रेडीमेड कुर्तियाँ वगैरह ही खरीदती थी, मैं सिलवाती बहुत कम थी। तो जैसे मैं हरियाणा से हूँ तो कोथली वगैरह आप समझते होंगे सावन के महीने में बहन को दे के जाती हैं, मतलब भाई या फिर घर वाले मेम्बर, तो उसमें मैं पैसे ही बोलती थी कि मेरे अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर दो। तो मतलब कुछ भी ऐसा ओकेजन होता था मैं बोलती थी कि मुझे सूट मत दो, मैं कभी भी नहीं लेती, मैं अभी भी नहीं लेती, कि मेरे अकाउंट में मतलब पैसे ट्रांसफ़र करो, मेरे को जब नीड होगी जिस चीज़ की मैं वो चीज़ खरीद लूँगी। तो बस वही मतलब एक अकाउंट में मनी होती ही थी। लेकिन फिर जब आपके मतलब ऐसे लमसम अमाउंट आने लगता है तो आप इतना मतलब खुश होते हो, क्रेजी होते हो, स्पेशली मैं क्रेजी थी। और उस टाइम पे घर के कोई भी खर्चे होते, एक मतलब घर की सब्जी राशन लेने से लेके घर में कोई भी बड़ा काम करवाना है, लाइक बड़ा काम इन द सेंस कि पच्चीस तीस हज़ार रुपये का काम, लाइक पीछे जो टीन हमने लगवाई आपने कभी वीडियोज़ में देखा होगा, तो या फिर कहीं बाहर घूमने जाना है जहाँ पे अच्छा अमाउंट लगने वाला है, हम पूरी फैमिली मतलब इन लॉज के साथ में हम बाहर घूमने गए थे, वहाँ पे मतलब मेरे को ये खुशी रहती थी कि मैं अपने कार्ड से पे करूँगी, मैं अपने कार्ड से पे करूँगी, सारी चीज़ें मतलब वहाँ का रहना खाना पीना मतलब सब कुछ। या फिर घर में कोई एक भी चीज़ आती थी, बच्चे की स्कूल फीस इवन, तो मतलब मेरे को पता नहीं क्यों वहाँ पे क्रेज़ था कि मतलब हर चीज़ का मैं ही पे करूँगी, मैं ही पे करूँगी। ऐसा कम से कम सात आठ महीने तक चला है। लेकिन बाद में I have realised कि यार मेरी सेविंग्स कहाँ पे है। तो मतलब एक मैं फ़नी बात बताती हूँ आपको, इन जनरल मैं ऐसे ही बैठी थी अपना अकाउंट खोल के, जो मेरे फ़ोन में ऐप थी अकाउंट की, तो मेरे को लगा कि यार आठ महीना होगा मेरे को अच्छा खासा मैं कमा रही हूँ, तो फिर मतलब कहाँ जा कहाँ चला गया सब, <laughs> मतलब सेविंग्स मेरी इतनी नहीं है। तो मैं एक सीख यहाँ पे देना चाहती हूँ कि जब भी आपको लगे कि भैया मतलब हम कमाएंगे तो हम ऐसे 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 करेंगे, तो आप जो आपने खुद के लिए सोचा है ना, आप वो कर ही नहीं पाओगे, मतलब आपका मन नहीं करेगा, आप फैमिली के लिए सब कुछ करोगे और मतलब खुद के लिए इतना मत खो जाओ कि हम तो अपने लिए ये कर लेंगे वो कर लेंगे, तो सही में आप नहीं कर पाओगे अपने लिए, लेकिन एक खुशी होगी अपनों के लिए आप करोगे और फिर आपको समझ में आएगा कि जैसे हम सोचते होंगे ना, जब हमारे पेरेंट्स कमाते होंगे या हस्बैंड कमाता होगा, तो हमें लगता है कि यार ये खुद पे पैसे क्यों नहीं खर्च कर रहे, मतलब इनके पास तो पैसे हैं, कुछ भी कर सकते हैं अपने पैसे से, ये क्यों नहीं खर्च कर रहे, ऐसा मन में आता है ना। मेरे तो आता था कि यार मतलब पापा कमाते हैं, पापा अपने लिए क्यों नहीं ले लेते ये चीज़ें। तो लेकिन फिर रियलाइज होता है कि यार जब आप कमाने लगते हो ना तो आपको वहीं पे संतुष्टि मिल जाती है, फिर आप अपने फैमिली मेम्बर के लिए सब कुछ करते हो।
जब मैं मतलब ये करने लगी अर्निंग तो तब मेरे को ये चीज़ रियलाइज हुई। और दूसरी चीज़ ये कि जब आप अर्निंग करने लगते हो, स्टार्टिंग में अच्छा खासा अमाउंट आने लगता है, तो आपको ना सेविंग की तरफ ध्यान देना चाहिए। भले ही आपके दूसरे फैमिली मेम्बर कमा रहे हो, लेकिन आपकी सेविंग आपकी है। तो इसलिए मैं कहना चाहूँगी कि दूसरा फैमिली मेम्बर, मतलब जैसे आप वाइफ हैं, आपका हस्बैंड कमा रहा है, तो आप फिफ्टी फिफ्टी एक्सपेंडिचर कर लें और अपनी सेविंग भी करें। इससे आपको फ़ायदा रहेगा इन फ्यूचर और इन प्रेजेंट डेज भी आपको एक मतलब सिक्योरिटी रहेगी कि हाँ भैया आपके पास है मनी। देखिए घर दोनों का मतलब होता है और मतलब ऐसा है कि मतलब ऐसा बोला जाता है कि जो हस्बैंड के हैं वो भी तो वाइफ के हैं, वाइफ के हैं वो भी तो हस्बैंड के हैं। लेकिन मैं फिर भी ऐसा बोलूँगी कि नहीं, सिक्योरिटी अपनी खुद की होती है और मतलब हमें खुद के लिए करना चाहिए सेविंग। उसके बाद जब आठ महीने का मैं पूरा एक्सपेंडिचर अपना मतलब कर चुकी, उड़ा चुकी पैसे और सेविंग्स बहुत कम थी, तो तब से मैंने ये डिसाइड किया था अपने हस्बैंड के साथ बोल के। तो फिर वो मेरे को खुद जन जन बोले थे, यार तेरे को फिर बोला किसने था कि मतलब करने के लिए, तो खुद ही लगी हुई थी मतलब वो। मैंने कहा कि हाँ यार, मतलब मैंने कहा अभी है ना फिफ्टी फिफ्टी परसेंट करेंगे, फिफ्टी आप घर खर्चा करोगे, फिफ्टी मैं करूँगी, और अभी से हमारा तब से वही रूल चला हुआ है फिफ्टी फिफ्टी वाला। तो एक ये इन जनरल डिस्कशन था कि आप में से बहुत किसी के सपने होंगे कि हमारी पहली सैलरी आए या फिर हमारी स्टार्ट हो अर्निंग तो हम ये करें वो करें, कुछ भी करें, सेविंग ज़रूर करें। और एक ना अर्निंग से ही ना मेरे को एक बात हमेशा याद आती है, जब भी मतलब मन ऐसे होता है ना, हम थोड़ा सा डिमोटिवेट होते हैं, हर कोई इंसान अपनी लाइफ में हर किसी न किसी स्टेज पे डिमोटिवेट होता है। तो लाइक अभी भी मदर इन लॉ का कभी फ़ोन आता है तो मेरे को पूछते हैं पढ़ाई कैसे चल रही है, मैं कहती हूँ हाँ ठीक है। और इन जनरल भी मेरा मुझसे कोई भी पूछता है मैं कहती हूँ कि हाँ ठीक है, मतलब मैं ये नहीं कहती कभी भी बहुत ख़राब चल रही है या फिर बहुत अच्छी चल रही है, मेरे को ही रहता है हाँ ठीक है। तो फिर जैसे उनको लगता है कि सामने से कि कहीं ये थोड़ा सा लो फील तो नहीं कर रही, तो जैसे वो मतलब मेरे को पैम्पर करने के लिए या फिर ऐसे बूस्टअप करने के लिए बोलते हैं कि जब तुम महीने का इतना कमा सकती हो बेटा, तुम कुछ भी कर सकती हो, तुम कुछ भी कर सकती हो। तो वहाँ से एक ना बूस्टअप मिलता है कि मैं जब भी मतलब ऐसे बैठी होती हूँ ना, तो मुझे अपने घर वालों की, अपनी मम्मी की, अपनी सास की वो बातें याद आती हैं कि नहीं यार मतलब जो मैंने सोचा नहीं था मैं वो कर पाई, तो मैं कुछ भी कर सकती हूँ। तो एक मतलब पॉजिटिव वे में भी काम करती है आपकी अर्निंग ना, और वो अमाउंट भी काम करता है। और मदर इन लॉ तो प्रॉपर वो अमाउंट लेके नाम बोलती हैं, जैसे मैंने शेयर किया ही था, अब तो छुपाने क्या है, एटी एट थाउजेंड समथिंग था, बट मेरी मदर इन लॉ प्रॉपर बोलती हैं कि बेटा तुम नब्बे हज़ार जब महीने के कमा सकती हो ना बेटा, तुम कुछ भी कर सकती हो। तो मतलब एक चीज़ है ना वो बूस्टअप करती हैं आपको चीज़ें ना करने के लिए। वैसे लो फेजेस हर किसी की लाइफ में आते हैं, चाहे आप किसी भी स्टेज पे हो, आप कितना ही मैच्योर हो चुके हो। जैसे आप में से किसी के मैसेज आते हैं ना कि हमारा मतलब मन नहीं करता, हम डिमोटिवेट होते हैं, यार हर इंसान डिमोटिवेट होता है किसी न किसी स्टेज पे। उस टाइम पे आपको याद करने की ज़रूरत है वो चीज़ें जो अपनी आपने अपनी लाइफ में अचीव करी हैं, चाहे आपने किसी भी क्लास में कोई प्राइज़ लिया हो या फिर किसी ने आपको अप्रिसिएट किया हो, आपने कोई काम ऐसा किया हो, आप वो खुद से याद कर सकते हैं, या फिर कोई आपका फैमिली मेम्बर जो आपको टाइम टाइम पे ये चीज़ें रियलाइज़ करवा दे कि हाँ तुमने अभी तक ये अचीव किया है और तुम और भी अचीव कर सकते हो। और एक आप में से क्वेश्चन आता है ना कि हमें चीज़ें याद नहीं होती, यार इस उम्र में आके ना और इतनी सब जिम्मेदारियां लेके सच में नहीं होता है। मुझे अभी भी याद है वो दिन जब मेरा भाई और मम्मी यहाँ पे आए थे कुछ दिन पहले, तो मैंने उनके साथ सेम चीज़ शेयर की थी कि पहले वाले की तरह वो दिमाग नहीं रह जाता, कहीं ना कहीं बट जाता है, लेकिन एक मैच्योरिटी आती है तो वो भी प्लस पॉइंट होता है।